Hello everyone, myself Hemant Umre, स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Magnet Brains पे, जो आपको प्रोवाइड करता है क्वालिटी कंटेंट पूरा का पूरा, वो भी बिल्कुल फ्री। और ऐसा नहीं कि दो चार चैप्टर्स पढ़ा के छोड़ देंगे, नहीं सर, पूरा कोर्स कंटेंट जो ncert में है वो सब आपको पढ़ाया जाता है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, जो नहीं है, जो इस बार सीबीएसई ने डिलीट कर दिया है, वो भी पढ़ाएंगे सर, क्योंकि वो आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Competitive exam sir, sir JEE, sir NEET, उनके लिए भी। और मैं आप लोग को पढ़ा रहा हूं class 11 की chemistry, जो कि आपको पता है एज यूजुअल। और class 11 की chemistry में चैप्टर नंबर 2, जिसका नाम है structure of atom. कई सारे हमने बड़े-बड़े दिग्गज खिलाड़ी को उसके अंदर देख लिया था, लेकिन एक-एक खिलाड़ी आउट होते हुए जा रहे हैं और कोई ना कोई नया बैट्समैन फील्ड में आता जा रहा है। और जहां तक बात थी कि कोई एक बैट्समैन ने बहुत लपक के छक्का मारा था और जिससे बात निकल के आई थी Spectrum की, क्योंकि हमें देखना पड़ा था ऊपर और ऊपर हमें समझ में आया अच्छा Spectrum ऐसा कुछ। तो मैंने आपको बता दिया था सर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक Spectrum तक अपनी बात खत्म हो चुकी थी। और कल वाले वीडियो में मजा भी आया होगा और पूरा समझ में भी आया होगा। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक Spectrum जो था वो मैंने आपको बताया था, <coughs> जो हमारी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस होती हैं, एक बड़ा सा चार्ट बनाया, उसमें सारी रेडिएशंस को पटक दिया। या तो इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ फ्रीक्वेंसी ले लो या तो डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ वेवलेंथ ले लो। और सारी मैंने एक एक किसको रख लिया, किसको रख लिया, किसको रख लिया, ईएमआर को, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस। कुछ रेडिएशंस ऐसी थी जिसको हम देख पा रहे थे लाइक विजिबल रेडिएशंस, कुछ ऐसी थी जिनको हम, हमारी आंखें तो देखना चाह रही थी लेकिन वो दिख नहीं रही थी, और कुछ ऐसी थी जो दिख तो पा रही थी लेकिन हमारी आंखें नहीं देख पा रही थी। तो ये सेंटेंस बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपको पता होना चाहिए। तो आज मैं आपके सामने बात करने वाला हूं सर visible spectrum. उसमें आपने देखा था कई सारे Spectrum थे, है ना, उसमें कई सारे चार्ट थे जैसे infrared, UV, visible, radio, micro, लेकिन इन सब में अपन देख किसको पा रहे थे सर? सिर्फ विजिबल वाले को। तो जिसको देख पा रहे हैं उसी को तो देख सकते हैं, जिसको नहीं देख पा रहे उसका क्या ही कर लोगे सर। एक बात हमेशा याद रखना, जो दिख रहा है उसी से बात करोगे ना, जो नहीं दिख रहा उससे क्या बात करोगे। तो हम आज पढ़ने वाले हैं visible spectrum, मतलब वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक Spectrum का एक पार्ट है जिसको अपन क्या नाम देते हैं सर? Visible spectrum. क्लियर है बात? पक्का? अब visible spectrum कैसे बनता है, क्या होता है, किस तरीके का होता है, सब बताऊंगा आज मैं। तो चालू करते हैं आज अपने अपना फाड़ू सा क्या लेक्चर और देखते हैं इसके अंदर क्या मिलने वाला है। चलिए सर देख लेते हैं। अच्छा सर visible spectrum पढ़ाओगे पहले? हाँ। फिर क्या पढ़ाओगे सर? सर Absorption Spectrum भी और emission spectrum भी है, तो कोई डरने की बात नहीं है, लल्लू सी चीजें हैं और आज बहुत बढ़िया समझ में आने वाली हैं आपको, तो कोई दिक्कत? चलिए तो चालू करते हैं, बहुत बढ़िया सी चीज। फर्स्ट visible spectrum क्या है सर? Visible spectrum. सर सबसे बढ़िया बात जो मैं आपको बताना चाह रहा हूं, मौसम भी यही है, मौसम है सुहाना, नहीं आप देख रहे हैं तो पानी वानी गिर रहा है, बढ़िया बिंदास। सर कभी शाम को ऐसा हो जाए <coughs> चार पांच बजे बारिश हो जाए बढ़िया, और उसी टाइम पे धूप खिल जाए, तो आप देखते हो कि एटमॉस्फेयर में ऊपर की तरफ एक बढ़िया सा नज़ारा देखने को मिलता है जिसको अपन कहते हैं रेनबो, सतरंगी, है ना, इंद्रधनुष, यही नाम होता है क्या नहीं? तो ये देखने को कब मिलता है सर कि जब थोड़ी बहुत बारिश हो जाए और उसी टाइम पे धूप खिल जाए, तब अपन को एक चीज देखने को मिलती है, क्या सर? रेनबो। और रेनबो में आपने देखा होगा आपको सात कलर मिलते हैं, violet, indigo, blue, green, yellow, orange और रेड। और अगर आप इसको थोड़ा ध्यान से याद करो तो कल जो मैंने आपको विजिबल वाला पार्ट बताया था उसमें भी यही सात कलर थे। इस तरीके से रेनबो आपको दिखता है, दिख रहा है, बात समझ पा रहे हैं? सबसे आगे होगा रेड, रेड के बाद फिर क्या होगा? रेड के बाद क्या होगा? ऑरेंज, ऑरेंज के बाद क्या होगा? येलो, येलो के बाद क्या होगा? ग्रीन, ग्रीन के बाद क्या होगा? ब्लू, ब्लू के बाद क्या होगा? इंडिगो, इंडिगो के बाद क्या होगा? वॉयलेट। इस तरीके से आपको ये रेनबो यहां पर देखने को मिलेगा। दिख रहा है ये वाला रेनबो, बात समझ पा रहे हैं <coughs> क्या कहना चाह रहा हूं मैं? तो ये जो आपको देखने को मिलता है ये वाला, इसी को अपन कहते हैं सर visible spectrum. क्या कहते हैं सर इसको? Visible spectrum. लेकिन सर बात ये आती है ये स्पेक्ट्रम बनता कैसे? विजिबल वर्ड क्यों किया है सर? विजिबल इसलिए बोला क्योंकि ये हम देख पा रहे हैं और ये बिल्कुल सेम है जो हमारे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम में देखने को मिला था। और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम इज अ बहुत सारी रेज, लेकिन उसमें हम सिर्फ कौन सा पार्ट देख रहे हैं? विजिबल वाला पार्ट। इसलिए अपन बोलते हैं कि we can only see the visible part of the electromagnetic spectrum. इसी को हमारी आंखें देख पाती है और यही हमें दिखता है। और मैंने कहा था सिर्फ आपके पास मार्केट में कितने कलर्स होते हैं सर? सात कलर्स। बोला था कि नहीं बोला था? याद करो, मैंने कहा सात कलर्स होते हैं, यही विबग्योर। कौन कौन से होते हैं? विबग्योर। कौन कौन से होते हैं sir? VIBGYOR, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red. और इन सातों कलरों को मिला दूंगा तो आपकी सनलाइट की व्हाइट लाइट बन जाती है। क्या हो जाता है? व्हाइट, मतलब एक और कलर आ गया, अब हो गए आठ। और अगर दुनिया में कोई भी कलर नहीं है, ये सातों कलर कहीं प्रेजेंट नहीं है, तो क्या दिखता है? कुछ भी नहीं, डार्क दिखता है। और उस डार्क को अपन ने क्या नाम दिया है? जो डार्क आपको यहां दिख रहा है, और उस डार्क को अपन ने नाम दिया है ब्लैक। तो टोटल आपके पास नाइन कलर्स हैं बस। कितने कलर्स हैं? नाइन। रियल में कितने कलर्स हैं आपके पास सर?
नाइन। फिर सर वही आपने पिछली क्लास में बोला था sir, crimson red, coral red, pinky ponky, Rama colour, और ये सब क्या है सर, फिरंगी कलर। तो मैंने कहा ये कॉम्बिनेशन से बनते हैं। किससे बनते हैं? कॉम्बिनेशन से। अगर आप दो कलर को मिला दोगे तो तीसरा बन जाएगा, तीन कलर को मिला दोगे तो चौथा बन जाएगा। इस तरीके से आपके कई सारे शेड्स तैयार करे गए हुए हैं मार्केट के अंदर। बात समझ गए? लेकिन दुनिया में आपके पास सिर्फ सात कलर हैं। ये एक आठवां व्हाइट लाइट जो इन सातों को मिलाने में बनती है, और जब कुछ नहीं होता तो उसको आपने नाम दे दिया है डार्क, डार्क को बोल दिया ब्लैक, तो एक और कलर हो गया है, इसलिए अपने पास कितने हैं मैक्सिमम? नो कलर्स। अब सर कुछ लोग पूछते हैं सर रेनबो बनता कैसे? मैंने कहा बता देंगे, कोई दिक्कत की बात थोड़ी है, रेनबो तो बता देंगे सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब देखिए रेनबो कैसे बनता है। रेनबो बनाने के लिए पहले मैं बात करता हूं लैब के अंदर, जो आपके एक स्कूल टीचर आपको छठी सातवीं में दिखाता था और कहता था बेटा जादू हो गया, जादू हो गया। मैंने कहा अच्छा, ध्यान से देखना, ये आपकी व्हाइट लाइट है तो व्हाइट ही बनाओ। आप भी कहोगे सर व्हाइट ही बनाओ ना जब व्हाइट लाइट है तो। मैंने कहा ठीक है, गुस्सा क्यों कर रहे हो भाई, ये लो व्हाइट लाइट है। और ये जो है ये ग्लास प्रिज्म है। क्या है सर? ग्लास प्रिज्म, पता होगा ये आपको, है ना। एक ऐसे त्रिकोणीय टाइप का थ्री डी डायग्राम होता है, उसको ऐसे आ, किसके पास अपन देखते हैं, विंडोज के पास ऐसे ले जाओ जिसमें सनलाइट जा रही होगी, तो एक साइड से आपको दिखता है कि वो लाइट स्प्लिट हो गई सेवन कलर्स में। कितने में स्प्लिट हो गई सर? सेवन कलर्स में। बता देता हूं मैं आपको, ये सेवन कलर्स में स्प्लिट हो गई। एक व्हाइट लाइट जैसी प्रिज्म के पास पहुंची वो अपने सात कलर में फैल गई। फैलने को क्या कहते हैं? स्प्लिटिंग ऑफ लाइट। क्या कहते हैं सर? Splitting of light. और सर जैसे ये स्प्लिट हुई ना तो इसने डिफरेंट डिफरेंट कलर्स दिए। क्या दिए सर? Different different colours. जो ये पहला नीचे वाला कलर दिया, ये इसने दिया वॉयलेट, ये इसने दिया इंडिगो, ये इसने दिया ब्लू, ब्लू के बाद फिर दिया ग्रीन, ग्रीन के बाद दिया येलो, येलो के बाद दिया ऑरेंज, और ऑरेंज के बाद क्या दिया सर? रेड। क्या दिया सर? रेड दिया, रेड दिया। क्या दिया सर? रेड दिया। ठीक है। और अब जैसे ही आपने देखा तो ये पूरा आपको कलर बैंड मिलेगा। क्या मिलेगा आपको? Colour band. सबसे नीचे कौन सा कलर होगा सर? Violet colour. सबसे नीचे कौन सा कलर होगा? Violet colour. उसके बाद कौन सा होगा सर? Indigo colour. उसके बाद कौन सा होगा सर? Sir blue colour. उसके बाद कौन सा होगा सर? Green colour. उसके बाद कौन सा होगा सर? Yellow colour. येलो के बाद कौन सा होगा? ऑरेंज। ऑरेंज के बाद क्या होगा? रेड। तो ये जो आपको दिखा इसी को अपन कहते हैं स्पेक्ट्रम, और जो कि आप देख पा रहे हो इसीलिए इसका नाम रखा गया है visible spectrum.
क्या नाम रखा गया है? Visible spectrum. और मैंने आपको पिछली क्लास में भी कहा था, ये हर एक कलर, ये हर एक वेव, उनकी वेलो-, सॉरी फ्रीक्वेंसी भी अलग होती है और वेवलेंथ भी अलग होती है। होती है कि नहीं? बताया था ना पिछली क्लास में कि इनकी फ्रीक्वेंसी भी अलग होगी, साथ ही साथ इनकी वेवलेंथ भी अलग होगी, होगी। और फिर आपने एक और चीज देखो, अब, अब, अब बहुत इंपॉर्टेंट बात, ये आ गया अपना, और ये जो कलर बैंड आपको मिलेगा इसी को अपन नाम देते हैं visible spectrum. क्या नाम देते हैं अपन? Visible spectrum, जो अपन देख रहे हैं। अब एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ये देखिए, अगर ये लाइट, ये प्रिज्म नहीं होता तो ये लाइट यहां से सीधी निकल जाती, निकल जाती कि नहीं निकल जाती? लेकिन इस प्रिज्म ने इसको जो सातों कलर में तोड़ा है, तोड़ने की वजह से वो जो सातों कलर मिले हैं वो लोग अपने पास से हल्के हल्के डेविएट हो गए। क्या हो गए सर? डेविएट, मतलब इनने डिफ्लेक्शन दिखाया है। क्या दिखाया है इनने? डिफ्लेक्शन। डिफ्लेक्शन को अपन इस तरीके से दिखाते हैं, या फिजिक्स में पढ़ोगे इसको कहते हैं angle of deflection, angle of deviation. मतलब जो लाइट सीधे अपने पाथ में चल रही थी, अब वो अपने पाथ को चेंज करके दूसरे पाथ में चली गई है, तो उसने कितना डेविएशन दिखाया उसी को कहते हैं एंगल ऑफ डेविएशन। अब जरा ध्यान से देखना, इधर फोकस करेंगे, दो मिनट के लिए इधर फोकस करेंगे। ये जो दिख रहा है ये कौन सी लाइट है सर? लाल कलर की है सर। तो ये लाइट को ऐसे जाना था, लेकिन वो इतनी डेविएट हो गई, मतलब ये जो एंगल ऑफ डेविएशन है कौन सा, ये वाला, ये किसके लिए है सर? रेड के लिए। किसके लिए है? रेड के लिए। लेकिन अगर मैं वॉयलेट को देखूं, किसको देखूं? वॉयलेट। वॉयलेट तो सबसे लास्ट में सर, तो इसका जो एंगल ऑफ डेविएशन होगा देखिए सर कितना बड़ा है, और इसको जो मैं डिनोट करूंगा वो किससे डिनोट करूंगा? Delta V. ये क्या है? हाँ, इसको लिख देते हैं अपन, angle of deviation of red light. क्या है? रेड लाइट। मतलब ये जो छोटा सा दिख रहा है ये बता रहा है angle of deviation of red light, मतलब व्हाइट लाइट जिस पाथ पे जानी थी वहां से जो डेविएशन मिला रेड को वो थोड़ा सा मिला, लेकिन वॉयलेट का देखिए सर सबसे ज्यादा डेविएशन है। और ये बात मैंने आपको पिछली क्लास में बताई थी कि why all the danger signals are made up of red colour, क्योंकि रेड कलर डेविएट कम होता है, देखिए कितना कम हुआ है, और वॉयलेट कलर सबसे ज्यादा <coughs> सॉरी वॉयलेट कलर सबसे ज्यादा डेविएट होता है, ये देखिए कितना ज्यादा हुआ है, हुआ है क्या नहीं? यही मैंने आपको एग्जांपल भी दिया था। मान लो दो लड़के हैं, एक कोई ऐसा मस्त मोटा इंसान, जितना मोटा होगा उसकी वेवलेंथ देखो कितनी बड़ी है, है ना, और एक बहुत पतला सुकड़ा सा, मेरी तरह ही मान लो, ठीक है, पतला सुकड़ा सा जिसकी वेवलेंथ कैसी है, बहुत कम है। अब दोनों भागते हुए आ रहे हैं, ठीक है, और मैं यहां पर खड़ा हूं, मैं नहीं, मेरी जगह और कोई खड़ा है।
जैसे कोई भगता हुआ है, मैंने पहले वाले को धक्का दिया, अब वो पतला सुखड़ा इंसान था वो यहीं गिर गया। मैंने कहा यार डेविएट होने का सोचा था, वो तो गिर गया यहीं पर। मतलब आप देख रहे हैं अपने पास से फट से डेविएट हो गया। जिसकी वेवलेंथ कैसी थी, कम, मतलब जो पतला इंसान था उसको मैंने हाथ लगाया वो डेविएट हो गया। मतलब जिसकी वेवलेंथ कम होती है वो डेविएट ज्यादा होता है। वॉयलेट की वेवलेंथ कम होती है क्योंकि वॉयलेट की फ्रीक्वेंसी ज्यादा होती है, पिछली क्लास में बताया था। और अब आ रहा है कोई मोटा चलता हुआ जिसकी वेवलेंथ बहुत ज्यादा है, जिसकी वेवलेंथ कैसी है, बहुत ज्यादा, भगता हुआ आ रहा है, उसको मैंने ऐसे धक्का मारा, वो थोड़ा सा ही अपने पास से इधर उधर हुआ और इधर चला गया, मतलब ज्यादा डेविएट नहीं हुआ। तो मैं यही तो कहता हूं कि जो रेड होती है भैया वो कम डेविएट होती है, इसलिए सारे सिग्नल्स मार्केट में किसके बनाए जाते हैं, रेड के बनाए जाते हैं। लेकिन जब मैं बात करूं किसकी, वॉयलेट की, तो वॉयलेट की वेवलेंथ कैसी है, बहुत कम। और अगर वॉयलेट की वेवलेंथ कम है तो उसकी फ्रीक्वेंसी कैसी है, ज्यादा है, और उसका एंगल ऑफ डेविएशन कैसा होगा, ज्यादा होगा। इसलिए मार्केट में कोई भी डेंजर साइन या दूर से दिखने वाले साइन वॉयलेट के नहीं बनाए जाते, सिर्फ बनाए जाते हैं किसके, रेड के। क्योंकि आपके पास जो सात कलर है मार्केट में, आपके पास पूरे यूनिवर्स में जो कलर है उन सातों में सबसे कम डेविएट होने वाला कलर सिर्फ एक ही है, लाल लाल लाल। समझ रहे हैं, कोई दिक्कत तो नहीं? तो इसीलिए लाल कलर इंपॉर्टेंट है सर, क्योंकि उसका एंगल ऑफ डेविएशन कम है। क्यों कम है? क्योंकि उसकी वेवलेंथ बड़ी है, फ्रीक्वेंसी कम है। पक्का? तो एक बार इसको ड्रॉ करेंगे फिर आगे बताता हूं, जल्दी ड्रॉ करेंगे। चलिए ड्रॉ कर लिया, कोई दिक्कत की बात तो नहीं है, पक्का? चलो अब सर यही वाली बात होती है कि सर ये तो आपने बता दिया एक नॉर्मल लाइट को मैं प्रिज्म में डालूंगा तो सर ये सब हो गया, लेकिन सर जब बारिश गिरती है तो मेरे ऊपर प्रिज्म थोड़ी लगे हैं, तो ये रेनबो बनता कैसे, ये तो बता दो। मैंने कहा बिल्कुल बताऊंगा सर, लेकिन ये फिनोमेना समझ में आया। दूसरी बात, ये जो आपको Spectrum मिला, इसी Spectrum को क्या कहते हैं, visible spectrum. चाहे आप भाई प्रिज्म से निकाल के देख लो या फिर भाई आप ऊपर जो भी आपका बढ़िया तरीके से रेनबो बनेगा उसको देख लो। तो मेरा एक मकसद था visible spectrum समझाना, वो तो समझा दिया। अब बात आती है सर रेनबो कैसे है ना, रेनबो कैसे, तो आ जाओ, हटा दो इसको, कोई दिक्कत की बात तो नहीं है, ये लोग गायब। अब सर क्या होता है, <coughs> जैसे ही बारिश गिरी और फिर धूप निकली तो भाई आपके एटमॉस्फेयर में होती है वाटर की ड्रॉपलेट्स। क्या होती हैं सर? वाटर की ड्रॉपलेट्स होती है कि नहीं होती? और ये सब एक्ट करती हैं किसकी तरह सर? प्रिज्म की तरह, समझे? तो प्रिज्म नहीं जाएगा ऊपर, वहां पर बहुत सारी वाटर की ड्रॉपलेट्स हैं जो किसकी तरह एक्ट करेंगी भैया? प्रिज्म की तरह। और अब देखो गेम, अब देखो बढ़िया, अब मजा आएगा सर।
फिर इसमें से जैसे ही व्हाइट लाइट पहुंची, जैसी धूप निकली, व्हाइट लाइट पहुंची, और फिर फिनोमेना होगा splitting, splitting of light. Sir light सात कलरों में टूटने वाली है। ये रहे सात कलर सर, देख लीजिए, पहला हो गया, दूसरा हो गया, तीसरा हो गया, चौथा हो गया, पांचवा हो गया, छठा हो गया। और ये सातों कलर का फिर से बैंड मिलता है जिसको आप जानते हो विबग्योर। और सातों कलर आपके सामने, और जो इस तरीके से रेनबो करके मार्केट में आपके सामने आ जाता है। क्या करता है? आ जाता है। ठीक है। अच्छा एक चीज और बताऊं, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, एक चीज फायदेमंद है, अभी आगे और मिलेगी। सर अगर आप ध्यान से देखो तो कहीं आपको ऐसा कभी रेनबो को देखा होगा ना, सबने देखा होगा, आई थिंक रेनबो तो सबने देखा होगा। जब आप रेनबो देखते हो <clears throat> ये लास्ट में रेड दिख रहा है, दिख रहा है। अब ये रेड धीरे धीरे फेड होते होते ऑरेंज में बदल गया, ऑरेंज धीरे धीरे फेड होते होते येलो में बदल गया, येलो फेड होते होते ग्रीन, ग्रीन से ब्लू, ब्लू से इंडिगो, इंडिगो से वॉयलेट। मतलब कहीं पर ऐसा नहीं दिख रहा कि दो कलर को सेपरेट करने के लिए एक ब्लैक लाइन है, आप सेपरेट कर ही नहीं सकते, आप बताओगे नहीं रेड कहां खत्म हो रहा है, ऑरेंज कहां चालू हो रहा है। तो ये चीज याद रखना, जो हमारे visible spectrum होते हैं, जो हमें रेनबो के फॉर्म में मिलते हैं, उसमें कभी-कभी कलर सेपरेशन नहीं होता। क्या नहीं होता सर? Colour separation. पता तो चल रहा है कि सात कलर हैं, लेकिन रेड कब खत्म होते होते ऑरेंज में बदल गया, ऑरेंज कब खत्म होते होते येलो में बदल गया, येलो कब खत्म होते होते ब्लू में बदल गया या ग्रीन में बदल गया। तो ये सेपरेशन आपको पता नहीं चलता। और इस तरीके के स्पेक्ट्रम को एक और नाम दिया जाता है कंटिन्यूअस स्पेक्ट्रम। क्या कहते हैं? कंटिन्यूअस, जिसमें एक कलर दूसरे कलर के साथ मर्जिंग में है, कहीं बीच में। जैसे आपने देखा होगा ड्राइंग्स बनाते थे अपन लोग, तो ड्राइंग में क्या करते थे, अपना कलर दूसरे वाले कलर से ना मिल जाए तो उसके बीच में आउटलाइन कर देते ब्लैक कलर से। करते थे क्या नहीं करते थे? ब्लैक कलर से क्या कर देते थे? आउटलाइन। और जब आउटलाइन कर देते थे और फिर बच्चों को बोलते थे बेटा लाल कलर इसी के अंदर होना चाहिए, येलो इसमें होना चाहिए। तो लाल और येलो को कौन सेपरेट करता था? वो ब्लैक लाइन। इधर किसी को सेपरेट कर रही है क्या कोई लाइन? नहीं। और जब सेपरेट नहीं कर रही तो इस तरीके के स्पेक्ट्रम को कहते हैं कंटिन्यूअस स्पेक्ट्रम। और अगर सेपरेट कर जाए, मतलब, मतलब लाल कलर और ऑरेंज कलर के बीच में ऐसी लाइन होती, मतलब लाल उधर ऑरेंज इधर, तो उस तरीके के स्पेक्ट्रम को कहते हैं लाइन स्पेक्ट्रम। क्या कहते हैं? Line spectrum. अभी आगे भी आएगा, लेकिन मैंने कहा एक बार और बता दूं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो यहां तक क्लियर हुआ सर स्पेक्ट्रम। आ जाइए। You must have seen, you must have seen this part of the spectrum in the rainy season as rainbow. ये तो पक्की बात है, आई डोंट थिंक इसमें कोई प्रॉब्लम होनी चाहिए। तो ये दोनों पॉइंट आप लिख लेना, वैसे आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है। आगे बढ़ते ये देखिए सर, Spectrum is the <coughs> distribution of colour produced when white light is dispersed by a prism. जो व्हाइट लाइट <coughs> सात कलर से बनी थी वो अपने सातों कलर में टूट गई है और उसी को अपन डिस्पर्स या फिर डिस्पर्जन मीडियम भी कहा, डिस्पर्जन फिनोमेना भी कहा जाता है। और वो प्रिज्म से टूटती है। किससे टूटती है? प्रिज्म से। ये मैंने आपको पहले ही बना के दिखा दिया। ऊपर वाली लाइन इंपॉर्टेंट है, जरा लिखेंगे, ऊपर वाली लाइन बहुत ज्यादा जरूरी है। अब देखो यहां भी दिख रहा है सर, रेड है ऊपर, रेड, और यहां देखिए ऑरेंज है, मतलब रेड धीरे धीरे खत्म होते होते ऑरेंज चालू हो गया, ऑरेंज खत्म होते होते येलो चालू हो गया, येलो खत्म होते होते ग्रीन चालू हो गया, ग्रीन खत्म होते होते ब्लू, ब्लू से इंडिगो, इंडिगो से वॉयलेट। मतलब सर आप सेपरेट ही नहीं कर पा रहे हो, लाल कलर और ऑरेंज कलर कहां खत्म हो रहा है, बीच में कोई आउटलाइन नहीं है। तो इस तरीके को अपन क्या कहते हैं सर? Continuous spectrum. क्या कहते हैं? कंटिन्यूअस। सर है विजिबल ही, डरना नहीं है, है विजिबल ही, लेकिन वो विजिबल में अगर आप कलर्स को सेपरेट नहीं कर पा रहे हो तो कंटिन्यूअस, और सेपरेट करने के लिए ब्लैक लाइंस आ गई हैं तो भैया लाइन Spectrum. क्या है? Line spectrum. और Spectrum मतलब तो समझ गए ना, ये जो कलर बैंड मिल रहा है, ये जो कलर फिल्म मिल रही है, इसी को अपन कहते हैं Spectrum. और ये किसका पार्ट है? Electromagnetic spectrum. सर वो बड़ा सा पट्टा जिसमें आपने कई सारी रेडिएशन बताई थी, और उसमें अपन कौन सा देख रहे हैं? सिर्फ विजिबल वाला। क्यों? वही दिखता है सर, हमारी आंखों को वही मजा आता है, जो दिखेगा वही तो बिकेगा, जो दिखेगा उसी से तो बात करेंगे, जो नहीं दिख रहा उसके बारे में बात करके कोई मतलब है क्या? नहीं। पॉइंट समझे? ठीक है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। एक बार स्क्रीनशॉट लो इसका जल्दी <coughs> कि Spectrum क्या है, जल्दी स्क्रीनशॉट लो, कभी कभी पूछ लेता है Spectrum क्या होता है। ये देखिए, ये अपन पहले ही कर लिए, कर लिए कि नहीं कर लिए, कि <clears throat> अपना जो Spectrum है उसमें कौन कौन से कलर होते हैं सर? लाल, orange, yellow, green, blue, indigo, violet. यही है क्या नहीं है? पक्की बात। अब जरा बात को समझो। अरे सर ये कौन सा वर्ड ले लिया, अभी तक तो आप व्हाइट लाइट चला रहे थे, ये पॉलीक्रोमेटिक लाइट क्या हो गई? तो मैंने कहा बहुत इजी है सर, एक बात बताओ, व्हाइट लाइट में कितने कलर है? सर अब भी तो बताया सेवन कलर है, ये तो आपको दिख रहे हैं कलर, लेकिन हमने पढ़ा है कि ये एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के अंदर भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है, मतलब हर एक कलर, लाल कलर भी एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है, ऑरेंज भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी, सब एक एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है। और आप जानते हो सब एक एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन से तो सबकी खुद की एक फ्रीक्वेंसी होगी और खुद की एक वेवलेंथ होगी। सर आपके लिए ये कलर है, आपके लिए ये लाल, पीला, हरा, नीला, बाकी लोग जो एटम्स होते हैं, जो मॉलिक्यूल होते हैं, उनके लिए ये एक एनर्जी है। क्या है? एनर्जी। अच्छा सर एनर्जी है, हाँ, क्यों? क्योंकि लाल कलर की एक फ्रीक्वेंसी होती है और जिसके पास भी फ्रीक्वेंसी होती है उसके पास एक एनर्जी भी होती है। एक हमारा बहुत बढ़िया है जो आगे आके हम पढ़ेंगे एक रिलेशन, प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी।
अभी मैं बता दे रहा हूं बस आपको, E equals to H nu, nu मतलब फ्रीक्वेंसी। तो हर वो जगह या जहां पे भी फ्रीक्वेंसी है वहां पर एनर्जी भी होगी। मतलब लाल कलर की भी एक एनर्जी है, ऑरेंज की भी एनर्जी है, येलो की भी एनर्जी है। ये सब की सब एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस हैं जिनकी कुछ ना कुछ एनर्जी पाई जाती है। बस इनकी एनर्जी इतनी कम है और इतनी अच्छी है कि हमारे लिए बहुत बढ़िया है। कईयों की ज्यादा होती है, कईयों की कम होती है। तो हमने यही कहा सर ऐसी लाइट जिसके अंदर कई सारी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस हैं और जिनकी डिफरेंट डिफरेंट फ्रीक्वेंसीज हैं और डिफरेंट डिफरेंट वेवलेंथ है, लेकिन जैसे ही मैंने उसको कहां डाला प्रिज्म में, वो अपने सातों आठों कलर में टूट गई। अ, सर सात बोलो आठ क्यों बोल दिया? मैंने कहा हाँ सॉरी भाई, आठ नहीं सात कलर में टूट गई। और हर एक कलर की एक क्या होती है, फ्रीक्वेंसी होती है, एक वेवलेंथ होती है। अब जो आपको ऊपर दिख रहा है वो सिर्फ सिर्फ लाल है, उसके अंदर ना येलो है ना कुछ है। तो ये जो लाल वाला पार्ट दिख रहा है आपको, ये वाला पार्ट, ये सिर्फ एक ही टाइप की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है जिसकी एक वेवलेंथ होगी और जिसकी एक फ्रीक्वेंसी होगी। इस तरीके की को अपन कहते हैं मोनोक्रोमेटिक लाइट। मतलब एक पॉलीक्रोमेटिक लाइट का मतलब उसके अंदर कई सारी मोनोक्रोमेटिक लाइट होंगी। और कितनी मोनोक्रोमेटिक लाइट दिखी आपको? सात, क्योंकि व्हाइट लाइट के अंदर सात मोनोक्रोमेटिक लाइट होती है। और कहीं पर अगर आपके सामने सिर्फ लाल कलर जल रहा है, मतलब वो एक मोनोक्रोमेटिक, मोनोक्रोमेटिक लाइट है और वो कौन सी है? सिर्फ लाल। कौन सी है? लाल। इतनी बात क्लियर है? तो ये वाला डायग्राम को थोड़ा अपडेट कर लेना, वहां पर लिख लेना पॉलीक्रोमेटिक और इधर लिख लेना मोनोक्रोमेटिक। ठीक है, आ जाओ। The order of colour of the spectrum are as follow, ये तो पता ही है, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red. Red की वेवलेंथ सबसे ज्यादा, वॉयलेट की वेवलेंथ सबसे कम, ठीक है। और अगर इसकी वेवलेंथ सबसे ज्यादा तो इसकी फ्रीक्वेंसी सबसे कम और इसकी फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा। और जिसकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा या कम उसकी एनर्जी भी कम और इसकी एनर्जी सबसे ज्यादा। ये मैंने पढ़ाया, ये रिलेशन बताता है किसी की अगर फ्रीक्वेंसी ज्यादा होगी तो डेफिनेटली उसकी एनर्जी भी ज्यादा होगी। पक्की बात, कोई दिक्कत तो नहीं। एक बार इसको नोट डाउन करेंगे बढ़िया तरीके से, फिर आगे बढ़ते हैं। जल्दी करिए, जल्दी जल्दी। चलिए हो गया, कोई दिक्कत की बात तो नहीं आता। तो ये सब बातें थी सर स्पेक्ट्रम और visible spectrum की, ठीक है। एक बार और देख लेते हैं, आगे भी वही चीज है। The white light consist of seven colours या फिर सेवन फ्रीक्वेंसीज होती भी है, सबकी अपनी एक फ्रीक्वेंसी होती है, अपनी एक वेवलेंथ होती है। The spectrum obtain is a continuous, अब भी बताया था, continuous one as there is no gap between two adjacent frequencies और कलर। मैंने आपको बताया था कि लाल और ऑरेंज के बीच में कोई आउटलाइन नहीं होती। लाल खत्म होते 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 ऑरेंज चालू, ऑरेंज खत्म होते होते येलो चालू। तो इस तरीके के Spectrum को क्या कहते हैं सर अपन? कंटिन्यूअस Spectrum. और लाइन Spectrum बताऊंगा कैसा होता है, लेकिन ये चीज याद रखिए सर, कंटिन्यूअस Spectrum ये होता है। एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे इन दोनों का, ये लिखना है अपन को, जल्दी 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 जल्दी। हो गया? ये देखिए <clears throat> वैसे तो ये पिक्चर जो है बहुत अच्छी क्वालिटी में है, इसलिए आपको दिख रहा है कि लाल यहां तक खत्म फिर ये, लेकिन ये क्या होता है, मर्जिंग होती है। लाल यहां से चालू होगा, यहां पर सीधे किसमें घुस जाएगा, ऑरेंज में, ऑरेंज सीधे सीधे घुसते हुए किसमें, येलो, येलो घुसता हुआ किसमें, ग्रीन में, ग्रीन घुसता हुआ किसमें, ब्लू में, ब्लू इंडिगो में, इंडिगो वो वायलेट में। तो कहीं पे भी कोई ब्लैक लाइन की आउटलाइन नहीं आई है, कुछ ऐसा नहीं आया कि भैया ऑरेंज और देखो ऐसा आ गया तो बात अलग है कि अब ये ब्लैक जो हो रहा है वो सेपरेट कर रही है ऑरेंज को अलग और रेड को अलग, लेकिन ये नहीं था यहां पर। जब ये नहीं है तो इसी चीज को अपन मानेंगे नहीं। इस तरीके के Spectrum को क्या कहा जाता है, कंटिन्यूअस Spectrum. क्या कहा जाता है, कंटिन्यूअस। ऊपर पढ़ो, जल्दी पढ़ो। देखो continuous spectrum is the spectrum, हाँ हाँ, continuous spectrum is the spectrum of the white light that ranges from violet to red. यही होता है, वॉयलेट से लेकर कहां तक होता है, रेड तक। It is called continuous because in it violet merges into blue. ये वॉयलेट धीरे धीरे फेड होते होते किसमें चला जाएगा, ब्लू में, और फिर blue into green and so on. एक कलर दूसरे कलर में मर्ज होता हुआ जाता है, इसी को अपन क्या कहते हैं, कंटिन्यूअस Spectrum. ठीक है, कोई दिक्कत की बात तो नहीं। ये चीज याद होनी चाहिए कि कंटिन्यूअस Spectrum क्या होता है सर, कंटिन्यूअस Spectrum कैसे बताएंगे। तो एक कलर जब दूसरे कलर में पूरा मर्ज होते हुए चला जाएगा और दूसरा कलर तीसरे में मर्ज होता हुआ चला जाएगा, तो कोई भी कलर के बीच में सेपरेशन नहीं मिलेगा, कोई आउटलाइन नहीं मिलेगी, कोई ब्लैंक स्पेस नहीं मिलेगा, तो अब अपन कहेंगे ये कंटिन्यूअस Spectrum है। कैसा है सर, कंटिन्यूअस Spectrum है। पक्की बात, कोई दिक्कत की बात तो नहीं है। चलो फटाफट नोट डाउन करेंगे, ये जल्दी करेंगे, जल्दी जल्दी जल्दी। मैं हटा रहा हूं लाइंस कि आपको दिक्कत ना हो। लो जल्दी करो, जल्दी। हो गया, कोई दिक्कत तो नहीं, बढ़े आगे। ठीक। <clears throat> अब सर अभी आपने Spectrum की बात करी, तो Spectrum तो क्या हो रहा था, प्रिज्म के थ्रू बन रहा था, है ना, या फिर अपनी वाटर ड्रॉपलेट के थ्रू बन रहा था। लेकिन सर अपन तो पढ़ रहे हैं एटॉमिक स्ट्रक्चर, तो अपन को तो पढ़ना पड़ेगा एटम के थ्रू भी बन सकता है कि नहीं बन सकता, या अगर अपन बात करें किसके थ्रू, मॉलिक्यूल के थ्रू, तो मैंने कहा बन सकता है। बोर साहब ने यही किया था। क्या किया था बोर साहब ने? यही किया था। अच्छा सर एटम है, एटम से बन जाएगा? मैंने कहा हाँ बनेगा। सर वाटर क्या है? एक मॉलिक्यूल है। मॉलिक्यूल किससे बना है? एटम से बना है। तो जब वाटर के ड्रॉपलेट से Spectrum मिल गया तो एटम से क्यों नहीं बनेगा? बनेगा कि नहीं बनेगा? बनेगा सर, बिल्कुल बनेगा। अब देखो, तो यहां पर मैंने लिया कौन सा? हाइड्रोजन एटम। कौन सा एटम लिया सर? Hydrogen atom. चलिए अब देखते हैं अपन कैसे एटम से अपना क्या तैयार होता है सर, क्या तैयार होता है? Spectrum. ठीक है, मान लेते हैं एक एटम। चलो ये अपना न्यूक्लियस हो गया, ठीक है, क्या हो गया? न्यूक्लियस। कलर कर दें इसको थोड़ा, ये लो, ये न्यूक्लियस हो गया। अब न्यूक्लियस के अराउंड आप जानते हो शेल होते हैं। क्या होते हैं? शेल। सर आपने दो कैसे बना दिए? रदरफोर्ड ने तो कहा था एक ही शेल होता है, तो मैंने कहा रदरफोर्ड को मान कौन रहा है, रदरफोर्ड तो गया। हमारे बोर साहब ने कहा था कि जो न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अराउंड नंबर ऑफ शेल्स होते हैं, नंबर ऑफ शेल्स, शेल्स को ही ऑर्बिट कहते हैं, और हर एक शेल की एनर्जी होती है। जैसे मान लीजिए ये फर्स्ट शेल है तो इसकी कुछ एनर्जी होगी, इसके बाद कौन सा शेल है? सेकंड, उसकी एनर्जी फर्स्ट से ज्यादा होगी, फिर कितना होगा? थर्ड, थर्ड की एनर्जी और ज्यादा, फिर होगा फोर्थ, फोर्थ की एनर्जी और ज्यादा। तो बोर साहब ने जो के एल एम एन दिया था ना, अभी मैं उस पर बाद में ही बात करूंगा, लेकिन अभी आपको थोड़ा सा ये समझाने के लिए बताना जरूरी है। तो उनने क्या किया था, लगभग सात सेल तक बताए थे कि कम से कम सेवन शेल्स हो सकते हैं जो आपको देखने को मिल रहे हैं। कितने हो सकते हैं? सेवन शेल। और दूसरी बात उनने कहा था इन हर एक ऑर्बिट में आपके इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं। रदरफोर्ड ने क्या कहा था, एक ही में सब होते हैं। उसने कहा था नहीं, हर ऑर्बिट की एनर्जी अलग है तो उसमें रहने वाले इलेक्ट्रॉन की एनर्जी भी अलग होगी। अगर फर्स्ट में कोई इलेक्ट्रॉन रह रहा है उसकी एनर्जी कम है, सेकंड शेल में कोई इलेक्ट्रॉन रह रहा है उसकी एनर्जी कुछ और है, थर्ड शेल में कोई रह रहा है उसकी एनर्जी कुछ और है। और अगर ये एक दूसरे में जाएंगे, मतलब सेकंड शेल वाला अगर फर्स्ट में आता है या फर्स्ट शेल वाला इलेक्ट्रॉन सेकंड शेल में जाता है, तो उनको अपनी एनर्जी का लेन देन करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? लेन देन। ये बातें मैंने आपको बात की बता दी बोर्स की, लेकिन अपन को बस अभी ये समझना है कि एटम का न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के अराउंड क्या है? शेल्स हैं। मैंने एक शेल ये मान लिया, दूसरा शेल ऊपर मान लिया, ठीक है। अब बात आपने हाइड्रोजन की करी है तो हाइड्रोजन के पास इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं? एक ही होता है, ये रहा वो इलेक्ट्रॉन, ये रहा वो इलेक्ट्रॉन। अब सर हाइड्रोजन एटम का Spectrum बताना है तो Spectrum के लिए तो आपको व्हाइट लाइट चाहिए ही चाहिए। मैंने कहा वो तो लेना पड़ेगा, उसके बिना कुछ नहीं होगा। तो ये व्हाइट लाइट इससे टकराई, ये क्या है अपनी व्हाइट लाइट। अब मैं तो रेडी हूं क्या देखने के लिए? Spectrum देखने के लिए, वो भी कौन सा? सर मेरा रेनबो बनना चाहिए जैसे प्रिज्म से बना था। मैंने कहा ठीक है भाई देख लेंगे बनता है कि नहीं बनता है। है सर आप बनना नहीं बनना कर रहे हो आप, बनेगा भाई बनेगा, रुक तो जा थोड़ा सा। तो अब क्या हुआ, जैसे ये व्हाइट लाइट इसके अंदर गई तो भैया इसने व्हाइट लाइट को क्या कर दिया, स्प्लिट कर दिया। हाँ सर सही जा रहे हो, बनेगा मतलब। मैंने कहा चलो देखते हैं, ठीक है। तो व्हाइट लाइट को क्या कर दिया इसने, स्प्लिट कर दिया। मैंने कहा ओके, तो अब बना लो, ये आपका यहां पर Spectrum मिला, ठीक है। अब इस Spectrum में क्या मिला हुआ, कलर्स मिले होंगे। क्या मिले होंगे? कलर्स। क्या अपने पास सारे कलर्स हैं? मिल तो जाने चाहिए यार सारे कलर्स। चलो थोड़ा सा समय लगेगा लेकिन बनाते हैं। ये अपना वॉयलेट मान लेते हैं, ठीक है भाई। अब घबराना मत, थोड़े बहुत कलर इधर उधर हो जाएं तो आप चिल्ला चोट कर दो कि नहीं ये तो ये वो, वो कलर नहीं होता, ये तो वो कलर नहीं होता, ये नहीं होता, वो नहीं होता, ये मत करना।
चलिए ये हो गया। आप देखते हैं ब्लू, पानी पानी हो गई, नहीं चलो ढूंढ लेते हैं सर ब्लू। सर ऐसा बोलना मत यार, बना लेते हैं अपन, है ना कलर, नहीं तो आप चिल्ला चोट कर दोगे सर ये तो ब्लू है ही नहीं। देखिए थोड़ा बहुत तो अलग है ही कि नहीं है। चलो ये आ गया अपना ब्लू कलर, ये आ गया अपना ब्लू कलर, ठीक है सर, ये ब्लू भी मिल गया अपन को, ठीक है, यही अपना बन रहा है। अच्छा एक बार नाम तो लिख दो सर कौन कौन से। नीचे वाला हो गया अपना कौन सा, वॉयलेट, ठीक है, ये वाला हो गया अपना इंडिगो, ये वाला हो गया अपना ब्लू, ठीक है। अब कौन आता है सर? सर अब बहुत इजी था, विबग्योर था तो अब ग्रीन आएगा। मैंने कहा ठीक है सर ग्रीन ले आता, ये ग्रीन बढ़िया है ना। चलो देखो ये अपन बचपन में करते थे, पहले आउटलाइन बनाते थे और उसके ऊपर फिर कलर करते थे। ये सर आपका स्पेक्ट्रम तैयार हो रहा है, कितनी मेहनत करवा रहे हो भाई तुम लोग मुझसे यार। चलो है ना, ठीक है। अब क्या सर, अब देखो सर आगे, आ, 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 ठीक है, हाँ भाई चिल्लाओ मत, मुझे भी दिख रहा है कुछ तो गया, मुझे भी कुछ दिख रहा है। अभी नहीं, अभी नहीं, अभी बात सिर्फ समझो, अभी बात को अपन समझने वाले हैं अच्छे से, ठीक है। आगे आते हैं और फिर अपना लास्ट तो लाल है ही, लाल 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 चुनरी, नहीं यही है ना, चुनरी चुनरी। चलिए तो ये अपना लाल तैयार, ठीक है। तो ये आपका स्पेक्ट्रम मिल रहा था कब, जब यहां से व्हाइट लाइट गई एटम में और स्प्लिट हो गई सेवन कलर्स में। तो सर आपको वॉयलेट तो मिला, वॉयलेट मिला, इंडिगो भी मिला, इंडिगो मिला तो ब्लू भी मिला, और ब्लू के बाद अपन को क्या मिल गया सर, ग्रीन भी मिल गया। लेकिन सर एक ब्लैक स्पॉट आ गया। मैंने कहा अच्छा, उस जगह पे कुछ होना था, क्या होना था सर? सर येलो मिसिंग है, यहां पर येलो होना था लेकिन येलो क्या हो गया, मिसिंग। एक रपट लिखवाओ इसकी जरा, जाओ जरा एफआईआर करवाओ कि येलो गया कहां। उसके बाद कोई दिक्कत क्या? हाँ सर उसके बाद तो वापस ऑरेंज आया और ऑरेंज के बाद अपना रेड आया। मतलब सारी कहानी सेम है, पूरा आपका visible spectrum बना है, लेकिन सर दिक्कत ये हो गई कि उसमें एक कलर मिसिंग है और वो कलर कौन सा है सर, येलो कलर। तो अपन गए रिपोर्ट विपोर्ट लिखवाई कि सर हमारा येलो कलर मिस हो गया। अब वो मिस क्या हुआ तो कहानी क्या, उनने बोला कि भैया पूरी स्टोरी बताओ, स्टोरी हुई क्या। तो हमने कहा सर हमने एक हाइड्रोजन का एटम लिया, उस हाइड्रोजन के एटम से हमने हमारी बेहद कीमती व्हाइट लाइट को उसमें डाला और उस व्हाइट लाइट को सेवन कलर्स में टूटना था जो कि टूटी, लेकिन वॉयलेट मिला, इंडिगो मिला, ब्लू मिला, ग्रीन मिला, लेकिन सर जहां पर येलो को आना था वो येलो मिसिंग हो गया। बाकी फिर ऑरेंज और रेड आ गए, लेकिन सर बस उसमें एक येलो कलर गायब हो गया। तो भैया दिक्कत यह कि जब व्हाइट लाइट थी तब तो सब थे, उधर पे देखा तो सारे नहीं आए, एक गायब हो गया, मतलब बीच में झोल है, और झोल कहां पर है? एटम के अंदर। अब सर बात को समझिए, आपके लिए ये व्हाइट लाइट है, आपके लिए ये सारे कलर्स हैं, है क्या नहीं? आपके लिए ये सारे कलर्स हैं, लेकिन एटम के लिए थोड़ी कलर है। एटम थोड़ी बोलता है लाल लाल, ब्लू है पानी पानी, है ना, लहू मुंह लग गया, ये सब एटम थोड़ी बोलता है। एटम के लिए कलर नहीं है, कलर आपके लिए। एटम तो एक ही भाषा जानता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन। इसकी इतनी फ्रीक्वेंसी, इसकी इतनी वेवलेंथ। मतलब उसके लिए जब आपने व्हाइट लाइट को डाला तो एटम के अंदर जो लोग थे उनको पता चला कि भाई एक फ्रीक्वेंसी की लाइट आई है अंदर, और अब वो लाइट अपने में से सेवन फ्रीक्वेंसी जनरेट करेंगी या सात वेवलेंथ जनरेट करेंगी, और अपन को जो पसंद आ रही है अपन घेर लेते हैं। अच्छा ये हुआ है, मतलब ये जो इलेक्ट्रॉन था इसने येलो वाली लाइट की वेवलेंथ को उड़ा लिया, बाकियों से उसको मतलब नहीं था, उसको लगी कौन सी अच्छी, येलो वाली, तो उसने येलो वाली को बोला ठीक बाकी जाने दो। मतलब इस इलेक्ट्रॉन ने उस येलो वाली रेडिएशन को क्या कर लिया, एब्जॉर्ब कर लिया। क्या कर लिया सर, एब्जॉर्ब। और उसके लिए उसने येलो को एब्जॉर्ब नहीं किया, उसने येलो वाली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन जिसकी फ्रीक्वेंसी कुछ थी, जिसकी एनर्जी कुछ थी, उसको एब्जॉर्ब किया। उसने येलो वाली एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लिया। हमारे लिए येलो कलर खा गया, लेकिन उसके लिए उसने क्या करा, वो येलो वाली जो थी उसकी जो एनर्जी थी उस एनर्जी को क्या कर लिया, एब्जॉर्ब कर लिया। मैंने कहा सर ठीक है, मान लेता हूं आपकी बात कि उसने येलो वाले की एनर्जी को ले लिया, क्योंकि आपने पढ़ाया येलो के अंदर एक फ्रीक्वेंसी है और जिसके अंदर फ्रीक्वेंसी होती है उसकी कुछ एनर्जी होती है। मैंने कहा ओके, तो सर अगर उसने एनर्जी ली तो फिर उसने एनर्जी का करा क्या? यह भी बहुत इंपॉर्टेंट बात है। अगर इस एटम ने एनर्जी ली है तो उसने एनर्जी का करा क्या? सर उसने अपने आप को एक्साइट किया, उसने अपने आप को एक्साइट किया। सर एक्साइट का मतलब, मतलब अभी वो कौन सी ऑर्बिट में था, n equals to one orbit में। अब अगर आप देखो तो ऊपर वाली ऑर्बिट है n equals to to, इस वाली ऑर्बिट की कुछ एनर्जी होगी जितनी उसके पास थी, लेकिन ऊपर वाली एनर्जी जो ऑर्बिट है उसकी एनर्जी ज्यादा थी। तो अगर उसको एक ऑर्बिट से दूसरे ऑर्बिट में जाना है तो कहीं से एनर्जी लेनी पड़ेगी। मान लो फर्स्ट ऑर्बिट की एनर्जी 5 जूल थी, सेकेंड ऑर्बिट की एनर्जी 10 जूल थी, तो उसके पास अभी कितने की कमी है, 5 की। और उसने देखा येलो वाली वेवलेंथ, येलो वाले की एनर्जी 5 है, तो उसने गोटी में 5 ले ली। अब 5 ले ली तो उसके पास कितनी हो गई, 10। जैसे ही 10 हुई तो वो कहां चला जाएगा, ऊपर वाले में। मतलब उसने अपने आप को एक्साइट करा के एक शेल से दूसरे शेल में चला गया, एक शेल से दूसरे शेल में चला गया। और उसने इस ट्रांजिशन में एक शेल से दूसरे शेल में जाने के लिए क्या किया, एक वेवलेंथ की एनर्जी को निपटा लिया, एब्जॉर्ब कर लिया। मतलब ये फिनोमेना जो चल रहा है, ये फिनोमेना चल रहा है सर एब्जॉर्प्शन का। किसका चल रहा है, हम्म, किसका फिनोमेना चल रहा है सर, ये एब्जॉर्प्शन का। हाँ पूरा ही उड़ा दिया भाई, क्या सिलेक्ट हो गया था। किसका फिनोमेना है सर, एब्जॉर्प्शन का। मतलब एक व्हाइट लाइट को डाला, जो उस इलेक्ट्रॉन को पसंद आई, जो उसको चाहिए थी, उसने उस एनर्जी की लाइट को रख लिया, बाकी आपको निकाल के दे दिया। देखिए आपको पूरा Spectrum मिल गया। लेकिन इसमें एक या दो वेवलेंथ गायब थी, वो क्योंकि इलेक्ट्रॉन ने ले ली, क्योंकि इलेक्ट्रॉन को एक्साइट होना था, एक ऑर्बिट से दूसरी ऑर्बिट में जंप करना था, और दूसरे ऑर्बिट में जंप करने के लिए उसको किसकी जरूरत थी, एनर्जी की जरूरत थी। तो फटाक से गोटी मार के ऊपर पहुंच गया। अब सर दो क्वेश्चन आते हैं, सर एक्साइट क्यों करना था? क्योंकि सर जब भी इसको किसी से बॉन्ड बनाना होता है, कोई केमिकल रिएक्शन करनी होती है, तो इनको एक्साइट करना पड़ता है। तो भाई उम्मीद में था हाइड्रोजन का एटम कि भाई मैं किसी के साथ मिलके कुछ रिलेशन बनाऊंगा, इसीलिए उसको जब मौका मिला, कहीं से एनर्जी दिखी, तो उसने कहा घेर लो, अभी मौका है, बाद में होना हो। तो उसने लिया और वो कहां चला गया, ऊपर चला गया। जैसे ही वो ऊपर गया तो एक ऑर्बिट से कौन सी ऑर्बिट में चला गया, दूसरी ऑर्बिट में। और इस ऑर्बिट में जाने के लिए उसको क्या करना पड़ा, एनर्जी का एब्जॉर्प्शन। और जब उसने एनर्जी का एब्जॉर्प्शन किया तो एक आध एनर्जी गायब होनी थी, एक आध फ्रीक्वेंसी गायब होनी थी, एक आध वेवलेंथ गायब होनी थी। और जब हमें पता चला कि वो कौन सी वेवलेंथ गायब हुई, येलो कलर की। मतलब येलो कहीं छूट नहीं गई। ये मत बोलना कि व्हाइट वाला छोड़ के आया था कहीं, नहीं, वो तो सब लाया था। व्हाइट ने बोला था मैं तो सातों लेके आया था, अब बीच में एटम ने रख ली तो मेरी क्या गलती। और तब जाके आपको ये जो Spectrum मिला, ये Spectrum किसके थ्रू निकला? एटम के थ्रू। और इसमें से एक दो वेवलेंथ को एटम ने क्या कर लिया? एब्जॉर्ब कर लिया और आपके सामने एक Spectrum दिया। इस तरीके के Spectrum को कहा जाता है Absorption Spectrum. क्या कहा जाता है? Absorption spectrum. जैसे ये बना है ना, वैसा ये बना के रखा है। देखो बीच बीच में देखो ये ब्लैक लाइंस है ना, ब्लैक लाइंस का मतलब यहां पर जो कलर आना था, जो फ्रीक्वेंसी ऑफ लाइट आनी थी वो आई नहीं। और जब कुछ नहीं होता तो मैंने कहा था डार्क होता है, और डार्क को आप लोग किस नाम से जानते हो? ब्लैक नाम से जानते हो। इसीलिए इस तरीके का Spectrum आपको देखने को मिलता है। मतलब पूरा बैंड तो कलरफुल है, देखिए पूरा बैंड कैसा है सर? कलरफुल है। ये इंपॉर्टेंट लाइन लिखूंगा मैं, ये देखना, पूरा बैंड कैसा है सर? कलरफुल बैकग्राउंड है। क्या है sir? Colourful background with with dark lines. ये कब बनता है? जब Absorption Spectrum होता है। जब क्या होता है सर? Absorption Spectrum होता है। मतलब पूरा का पूरा बैंड तो आपको कलरफुल दिखेगा, लेकिन उसमें कहीं मिसिंग ऑफ लाइट्स या मिसिंग ऑफ फ्रीक्वेंसी के चलते बीच बीच में ब्लैक लाइंस देखने को मिलती हैं। तो ये याद रखना कि जो आपका Absorption Spectrum है उसमें क्या हुआ, वो ब्लैक लाइंस क्यों मिली? क्योंकि वो फ्रीक्वेंसी उस एटम ने रख ली, और जब वो उस एटम ने रख ली तो कौन सा एब्जॉर्प्शन, कौन सा फिनोमेना देखने को मिला? एब्जॉर्प्शन फिनोमेना। और इसके चलते जो Spectrum मिला Absorption Spectrum मिला। ठीक है, और Absorption Spectrum कैसा दिखा? Colourful background with dark lines, colourful background with dark lines. कोई दिक्कत यहां तक बात समझ में आई? अब इसने अभी एनर्जी ले ली है और एनर्जी लेके ऊपर बैठा हुआ है, अभी देखता हूं इससे लेता हूं वापस देता हूं, मिला मिला के दो तीन। ये समझ में आया कि सर आज सबसे पहले हमने देखा spectrum, visible spectrum, continuous spectrum, और कंटीन्यूअस के अंदर देखने को मिला Absorption Spectrum. क्या देखने को मिला? Absorption spectrum. कोई दिक्कत यहां तक? पक्का? जिसमें कलरफुल बैकग्राउंड होगा और उसके साथ क्या होंगी? डार्क लाइंस होंगी। क्या होंगी सर? डार्क लाइंस होंगी। पक्का? इसको अच्छे से बनाएंगे, फिर कहानी को आगे की तरफ लेके जाते हैं कि और क्या-क्या देखने को मिलने वाला है और कैसे कलर हमारे सामने आने वाले हैं। फटाफट लिखेंगे, फटाफट जल्दी नोट डाउन करेंगे, और कोई दिक्कत हो तो फटाक से एक बार कमेंट में डाल दो, जल्दी फटाफट नोट डाउन करो, जल्दी करो सर स्क्रीनशॉट। चलिए कर लिया नोट डाउन, कोई दिक्कत की बात तो नहीं है। तो समझ में आया Absorption Spectrum क्या होता है? जब भी एक व्हाइट लाइट अंदर गई, एटम ने कुछ रेडिएशंस को एब्जॉर्ब कर लिया और उसके बाद जो Spectrum मिला उसको अपन कहते हैं absorption spectrum. It is the spectrum of radiation Emitted by a system, by a substance, sorry system नहीं, मतलब इसने जो एमिट करा, ठीक है, इसने जो क्या करा, एमिट करा, उसके अंदर उसने जो एनर्जी को एब्जॉर्ब किया वो हमें देखने को मिला, इसीलिए हम इसको क्या कहते हैं, Absorption spectrum. तुम तो इतना लोड मत लो, तुम बस ये याद रखो, व्हाइट लाइट को अंदर डाला, ठीक है, एटम ने कुछ फ्रीक्वेंसी को एब्जॉर्ब कर लिया, कुछ एनर्जी को, उसके बाद जो Spectrum दिया उसमें हमें क्या हुआ, कुछ फ्रीक्वेंसीज मिसिंग मिली, और इसी के चलते हमने क्या कहा कि उस एटम ने उन फ्रीक्वेंसी को एब्जॉर्ब किया है, उन एनर्जीज को एब्जॉर्ब किया है, इसीलिए हम उसका नाम रख रहे हैं Absorption Spectrum. और कौन सी खाई इनने, येलो कलर की खाई सर, येलो कलर की खाई है। देखता हूं कहां लेके गया, येलो से व्हाइट हो गया, बढ़िया। अभी बताता हूं इसको, रुको, इतना क्लियर है क्या नहीं, पक्का कंफर्म? चलो हटा दूं इसको, पक्का ना? चलिए, पूरा नहीं हटाएंगे सर, पूरा नहीं हटाएंगे। क्यों नहीं हटाएंगे, आप थोड़ा काम करना है इस पे। व्हाइट लाइट तो as it is, hydrogen atom भी ठीक है, इसको हटाने वाले हैं अपन क्योंकि ये खत्म। ठीक है, देखते चलिएगा क्या चल रहा है, बढ़िया बिंदास। एब्जॉर्प्शन भी खत्म, अभी इनका काम नहीं है। ठीक है, अब समझिएगा बहुत इंपॉर्टेंट चीज, ये भी हटाओ। ठीक है, अब अपन वापस आते हैं, क्या बनाना है अपन को। पहले तो इसका फर्स्ट शेल तैयार करो, ये कर दिया सर। देखो आपका इलेक्ट्रॉन कहां बैठा है, टू पे बैठा है, क्योंकि उसने एब्जॉर्ब कर चुका है और अब वो कहां चला गया, सेकंड वाली हायर एनर्जी लेवल पे पहुंचा हुआ है और वहां बैठा हुआ है और उम्मीद कर रहा है मैं किसी के साथ बॉन्ड बनाऊंगा। मैंने कहा बना तू बना, मैं भी देखूंगा, लेकिन ये अपनी व्हाइट से होनी चाहिए थी तभी मैच करेगा। हम्म, ये लो हो गया कबाड़ा अपना। चलिए, ये अपना एटम था, ये अपना पहला शेल था और ये अपना दूसरा शेल था। ठीक है, मान लेंगे। फिर उसके बाद अपन ने देखा कि भैया ये दो लाइट में स्प्लिट होगा, एक ऐसे और ये ऐसे, और यहां पर अपन को Spectrum मिलेगा। यही बात थी। यहां पर था वो इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन ने एनर्जी को गेन किया, गेन करने के बाद ऊपर चला गया और कौन से कलर की वेवलेंथ खाई उसने, येलो कलर की। कौन सी फ्रीक्वेंसी खाई, येलो कलर की। कौन सी एनर्जी खाई, येलो कलर की। ठीक है सर, अब ये उम्मीद कर रहा है कोई आए तो मैं बॉन्ड बनाऊं, लेकिन कोई आया ही नहीं, कोई आया ही नहीं। तो अब ये कहेगा यार कोई आया नहीं है तो अब मुझे घर वापस जाना पड़ेगा, घर वापस जाना पड़ेगा। और घर वापस कहां जाना पड़ेगा सर, अपने घर जहां से मैं आया था, जहां से मैं आया था। तो इस टाइम पे होगा डी एक्साइटेशन। क्या होगा सर, डी एक्साइटेशन। पहले क्या हुआ था, एक्साइटेशन, जब वो n is equal to one से, कहां से, n is equal to one से वो किसमें गया था, n is equal to two, और जाने के लिए उसने किसी की एनर्जी को ले लिया था और वन से कहां चला गया था, टू पे। अब वो होने वाला है डी एक्साइटेशन। डी एक्साइटेशन का मतलब वो जहां पर है वहां से अब नीचे आएगा, मतलब अपने घर पे आएगा जहां पर वो पहले था।
तो अगर वो सेकंड वाली ऑर्बिट से फर्स्ट ऑर्बिट में आएगा तो उसके चलते क्या करेगा सर? एनर्जी रेडिएट करेगा। करेगा कि नहीं करेगा? इस बार व्हाइट लाइट का काम नहीं है, इस बार व्हाइट लाइट का काम ही नहीं है। क्यों नहीं है व्हाइट लाइट का काम? क्योंकि इस बार हम दे ही नहीं रहे। अभी तो एनर्जी किसके पास है? एटम के पास है। उससे छुड़ाऊंगा पहले जो उसने मेरा येलो खाया है। तो आप समझना, एब्जॉर्प्शन में मैंने लाइट दी थी, अब लाइट नहीं दे रहा हूं, नहीं चाहिए, नहीं चाहिए। अब बात को समझो, वो कहां पर था सर? सेकंड पे था। सेकंड पे वो कोशिश कर रहा था कोई आए तो मैं बॉन्ड बनाऊं, क्या बनाया? नहीं बनाया। <coughs> कोई मिला? नहीं मिला। अब बोलता यार अब जब कोई नहीं मिला है तो अपन चलते हैं कहां? अपने घर वापस, बढ़िया सोएंगे। तो जब वो भैया टू से वापस वन आएगा, इसको कहते हैं डी एक्साइटेशन। क्या कहते हैं बेटा इसको? De excitation. That means higher orbit से इलेक्ट्रॉन किधर की तरफ आ रहा है? नीचे वाली ऑर्बिट में। अच्छा सर, एन वन जो n is equal to two था उसकी एनर्जी तो ज्यादा थी किससे? n equals to one. तो जब वो टू से वापस आएगा वन, तो वन में आके उसके पास एनर्जी बहुत सारी रहेगी, वन को उतनी चाहिए नहीं है। तो सर जो एनर्जी उसने ली थी अब वो एनर्जी को वो दे देगा। जो एनर्जी उसने एब्जॉर्ब करी थी अब वो उसको क्या करेगा सर? एमिट करेगा। क्या करेगा? एमिट करेगा। मतलब अब देखने को मिल रहा है कि एटम ने जो एनर्जी पहले एब्जॉर्ब करी थी उसको एमिट करने वाला है। क्या करने वाला है? एमिट करने वाला है। और जब वो एनर्जी को एमिट करेगा, वो भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है, तो वो भी भैया क्या होगा? एटम के थ्रू जाके एक Spectrum के फॉर्म में मिलेगी। किसके फॉर्म में मिलेगी? Spectrum के फॉर्म में। तो यहां पर फिर से एक Spectrum देखने को मिलेगा, लेकिन इस बार किस फॉर्म में मिलेगा? एमिट करने के साथ। किसके साथ? एमिट करने के साथ। इसीलिए इस तरीके के Spectrum को कहते हैं emission spectrum. क्या कहते हैं sir? Emission spectrum. Sir emission नाम क्यों रखा है? क्योंकि एटम ने रेडिएशन को एमिट कर दिया जो उसने पहले ली थी। और पहले कब ली थी? जब उसने व्हाइट लाइट से एब्जॉर्ब करी थी, इसलिए उसको एब्जॉर्प्शन कहा था। अब एमिट कर दिया उसी को, तो उसको आप क्या कहेंगे? Emission spectrum. क्या कहेंगे सर? Emission spectrum. और समझिए, अब पहले देखिए क्या बन के आता है। चलो अब पहले देखते हैं क्या बन के आता है, कौन सा Spectrum तैयार होता है। ठीक है, चलो आ जाओ आ जाओ आ जाओ। अब पता क्या हुआ, देखो जरा मजेदार चीज आएगी, अब आएगी मजेदार चीज। पहले मुझे जरा कमेंट में बताओ कौन सा कलर उसने खाया था, कौन से कलर की एनर्जी खाई थी, जल्दी बता दो, जल्दी बता दो, जल्दी बताओ कौन सी एनर्जी खाई थी। अच्छा कानों तक आवाज आ रही है मेरी? सर येलो कलर की वेवलेंथ या येलो कलर का उसने खा ली थी। मैंने कहा ठीक है। तो अब जो Spectrum आया मेरे सामने कुछ ऐसा आया, मैंने कहा अब, मैंने कहा मैं तो सोच रहा था फिर से सेवन कलर्स आएंगे, लेकिन कुछ ऐसा आ गया। इस बार पूरा बैकग्राउंड कैसा है? Black background, black background.
with colourful lines. देखिए ना कौन सी लाइन है, कलरफुल लाइंस। इस बार ये सिस्टम मुझे मिला, और मैं कहूं तो सर मिलना भी चाहिए था, क्योंकि याद करो Absorption Spectrum में कौन सी लाइट को उसने खाया था? सर येलो खाया था। तो भैया उसके पास सिर्फ कौन सी लाइट थी? सर येलो थी। तो जब वो Spectrum देगा तो कौन सी लाइट देगा? सर येलो देगा। तो सर क्यों उम्मीद कर रहे हो बाकी मिलेंगे? हाँ सर बात तो आपकी भी सही है, क्योंकि जब एब्जॉर्प्शन का Spectrum बना उसमें सब तो आ गए थे, बस कौन नहीं आया था? येलो नहीं आया था। तो एमिशन में बाकी नहीं आए कोई, क्योंकि वो तो पहले आ चुके थे। अब सिर्फ कौन आया सर? येलो आया। तो पूरा बैकग्राउंड कैसा मिलेगा आपको? ब्लैक। बस उस पर कौन सी लाइंस आएंगी? कलरफुल लाइंस। वो फ्रीक्वेंसी, वो वेवलेंथ, वो एनर्जी जो उस एटम ने पहले रख ली थी, जो पहले रख ली थी। इसीलिए मैंने बोला इस बार बैकग्राउंड ब्लैक रहेगा, लेकिन लाइंस कैसी रहेंगी? कलरफुल। जैसे देखिए पूरा बैकग्राउंड, अरे सर ये रेड को मत मानना, ठीक है, रेड से तो मैंने Spectrum बनाया है। पूरा देखिए सब ब्लैक, ये ब्लैक, ये ब्लैक, बस उस पर एक कौन सी लाइन आ गई? येलो लाइन आ गई। That means जो उसने येलो कलर की वेवलेंथ को रख लिया था, अब उसको उसने छोड़ दिया है। तो कोई ये नहीं पूछा सर बाकी कहां गई? भाई बाकी तो पहले ही आ गई थी ना, एब्जॉर्प्शन में आ गई थी ना। ये देखो ना, ये मान लो यहां पर ये थी येलो, ये नहीं आई थी, तो ये अब आ गई। तो ये जो है इसको कहते हैं emission spectrum. क्या कहते हैं सर इसको? Emission spectrum. कितना सिंपल था। तो याद रखना है, जब एटम ने किसी वेवलेंथ को एब्जॉर्ब किया था और उसके जगह डार्क लाइन मिली थी, तो वो था Absorption Spectrum जो ऊपर बना है। अब क्या हुआ, उसी एटम ने जब वो वापस वो एनर्जी रिलीज करी, मतलब एमिट करी, तब भी एक Spectrum बना, लेकिन उस Spectrum में वही लाइन मिलेगी जितनी उसने एनर्जी पहले एब्जॉर्ब करी थी, दैट इज येलो लाइट, और बैकग्राउंड पूरा आपका ब्लैक आया, बस उस पर कलरफुल लाइंस मिलेंगी जो उसने खा ली थी, जो उसने रख ली थी, जो उसने गपच कर ली थी, वो आपके सामने है। बात समझ में आ रही है क्या नहीं? पक्का? तो ये डायग्राम भी आपको एक मिनट बनाना पड़ेगा, फिर मैं आगे बताता हूं। जल्दी बनाओ पहले, जल्दी। हो गया? कोई दिक्कत तो नहीं? समझ में आया क्या बोला मैंने? पक्का? क्योंकि मैं डायग्राम हटा रहा हूं, फिर मैं आपको दिखाता हूं कुछ और चीज। तो ये था सर emission spectrum. कैसा था? एमिशन। हटा दूं? पक्का? चलो ये देखो सर, ऐसे ही बोला था मैंने, पूरा बैकग्राउंड कैसा है? ब्लैक, और उस पर देखो सिर्फ लाइंस मिल रही है, कलरफुल लाइंस मिल रही हैं। ये वो हैं जो उस हाइड्रोजन के एटम ने रख ली थी।
जो उस हाइड्रोजन के एटम ने रख ली थी। फिर उसने देखा मेरा काम नहीं बन रहा तो उसने वापस छोड़ दी। पहले पूरा कलरफुल आ चुका था बैकग्राउंड, अब कलरफुल आएगा ही नहीं क्योंकि सारी वेवलेंथ तो पहले दिखा दी थी उसने एब्जॉर्प्शन में, लेकिन एमिशन में वही वेवलेंथ दिखाएगा जो उसने रखी थी, और पता चला यही यही रखी थी, बाकी पूरा बैकग्राउंड आपका कैसा आ गया, कैसा आया बैकग्राउंड, ब्लैक, और उस पर कलरफुल लाइंस, और इसी को कहते हैं सर लाइन Spectrum. <coughs> क्या कहते हैं सर? Line spectrum. जैसे आपने अभी एब्जॉर्प्शन में देखा, एब्जॉर्प्शन में क्या था, कंटिन्यूअस Spectrum था, सारे कलर एक दूसरे में मर्ज होके आ रहे थे, तभी कलरफुल बैंड मिला था। जो मैंने आपको रेनबो में बताया ना, सब एक दूसरे में मर्ज होते हैं, लेकिन यहां को देखिए रेड कितना बढ़िया तरीके से दिख रहा है। क्यों? क्योंकि रेड के इस साइड भी ब्लैक आउटलाइन है, रेड के इस साइड भी ब्लैक आउटलाइन है, इसीलिए इस तरीके के Spectrum को क्या कहते हैं, लाइन Spectrum. इसमें देखो ना बढ़िया तरीके से लाइंस दिखती हैं, तो इसको क्या कहेंगे, लाइन Spectrum. और जब एक कलर दूसरे में मर्ज होने लगता है, हम समझ नहीं पाते कौन सा कलर कब खत्म हो रहा है, कौन सा चालू हो रहा है, उसको कहते हैं कंटिन्यूअस Spectrum. क्या कहते हैं? कंटिन्यूअस Spectrum. ठीक है, तो अगर एमिशन पे बात करें तो it is the spectrum of radiation emitted by a substance. जो सब्सटेंस ने रेडिएशंस को फेंका और वो फेंकेगा जो उसने एब्जॉर्ब करी थी। उसने कौन सी एब्जॉर्ब करी थी? अपने केस के लिए जो मैंने बताया उसमें उसने क्या फेंका? येलो कलर, क्योंकि भैया येलो कलर को उसने खा लिया था और इस केस में मुझे सिर्फ और सिर्फ क्या देखने को मिला था? येलो कलर देखने को मिला था। कौन सा कलर देखने को मिला था? येलो कलर। ठीक है, क्या देखने को मिला था? येलो कलर। पक्की बात है, यहां तक क्लियर है? फटाफट ऊपर वाली दो लाइन को नोट डाउन करेंगे जल्दी। हो गया पक्का? चलो अब देखिए, when the energy is provided to an atom, जब भी हम एक एटम को एनर्जी देते हैं या मॉलिक्यूल को देते हैं तो electron absorb the energy and go to higher levels. यही हुआ था क्या नहीं हुआ था? याद करो वो फर्स्ट ऑर्बिट में था, उसको कहीं से एनर्जी मिली, उसने एनर्जी ली और कौन सी चुरा ली जो उसको लग रही थी सफिशिएंट, अच्छी लग रही थी, मजा आ रहा था, वो ली और कहां चला गया था? ऊपर वाले में। यही लिखा हुआ है, electron absorb the energy and go to higher levels. कहां पर? Higher level. ये अपना एटम था, ये अपना फर्स्ट इलेक्ट्रॉन यहां पर था, और जैसे उसको एनर्जी मिली वो कहां चला गया? ऊपर वाले में। ऊपर वाला क्या है? N is equal to two और नीचे वाला क्या है? N is equal to one. तो इसी को अपन ने लिखा and the electron are excited to the higher states. यही बोला था। इस फिनोमेना को कहते हैं एक्साइटेशन, कि एक इलेक्ट्रॉन ने एनर्जी ले ली और कहां चला गया? एक्साइटेड स्टेट, मतलब उसकी ऊपर वाली स्टेट में चला गया। नाउ वो रेडी है किसी से बॉन्ड बनाने के लिए। अब देखो जब उसका बॉन्ड नहीं बना तो भाई मरता क्या नहीं करता, वापस आएगा। जब उसको कहीं पर बॉन्ड नहीं बना दिखा तो मरता क्या नहीं करता, वापस आएगा, वो वापस नीचे की तैयारी कर रहा है। तो देखिए when These electrons come back to the original level. They release the absorbed energy. जो उसने एनर्जी ली थी ऊपर जाने के लिए, अब उस एनर्जी को छोड़ेगा, और जब वो उस एनर्जी को छोड़ेगा in the form of spectrum, तो उसी को कहते हैं emission spectrum. Absorb energy in the form of radiation calls the emission spectrum. और ऐसे ही दिखता है, जिसका बैकग्राउंड पूरा ब्लैक होता है बट उसमें कलरफुल लाइंस होती हैं। क्या होती हैं? कलरफुल लाइंस। इसलिए emission spectrum को ही कभी-कभी लाइन Spectrum के अंदर भी रखा जाता है और इसी को कहते हैं एमिशन लाइन Spectrum. बात क्लियर है? कई सारे Spectrum पढ़ा दिए मैंने। <coughs> Spectrum मतलब कलर बैंड पूरा, और दिखने वाला है तो visible spectrum. और visible spectrum में अगर दो कलर मर्ज होते हुए चल रहे हैं, कहीं पर आउटलाइन नहीं है तो कंटिन्यूअस, और अगर मर्ज होने के बीच में उसमें सेपरेशन आ गया कि रेड इधर ऑरेंज इधर, तो उसको कहेंगे लाइन Spectrum. फिर हमने पढ़ा कंटिन्यूअस के अंदर Absorption Spectrum, मतलब एक एटम के थ्रू हमने व्हाइट लाइट डाली तो उसने कुछ फ्रीक्वेंसी की लाइट को एब्जॉर्ब कर लिया और फिर देखा कि जो Spectrum था उसमें कुछ हमें मिसिंग दिख रहे हैं कलर, कलर मिसिंग दिखे तो हमें उसमें क्या दिखे, डार्क स्पॉट्स दिखे। तो हमने कह दिया कलरफुल बैंड तो है लेकिन डार्क लाइन मिली। क्या मिली हमें? Dark line. ऐसे ही फिर जो उस एटम ने एनर्जी ली थी अब उसके देने की बारी हुई, तो जब उसने दी तो एक और Spectrum मिला जिसको हमने कहा emission spectrum. इसमें वही आएगी जो उसने रखी थी, तो कुछ कलरफुल लाइंस मिली, बाकी पूरा बैकग्राउंड कैसा मिला, ब्लैक। ये कहानी थी अभी तक, ठीक है। तो एक बार इस दोनों पॉइंट को और लिखिए, फिर आगे बढ़ते हैं। जल्दी लिखिए, जल्दी नोट डाउन करिए सर, जल्दी जल्दी नोट डाउन होना चाहिए। हो गया? चलो आगे देखो, आगे देखो, ये देखो सर दोनों को कंपेयर कर रहे हैं। <coughs> ये एमिशन है, ये एब्जॉर्प्शन है। पहले एब्जॉर्प्शन पे बात करेंगे। सर एब्जॉर्प्शन क्या था याद करो। Sir it is the spectrum of transmitted light by a substance. ये वो Spectrum है जब हमने एक सब्सटेंस को लाइट दी और लाइट देने के बाद उसने कुछ लाइट को एब्जॉर्ब कर लिया और उसके बाद जो Spectrum बनेगा उसी को अपन कहते हैं absorption spectrum. It is always, देखिए, discontinuous consisting of dark lines. अच्छा डिसकंटिन्यूअस क्यों बोल रहा है? क्योंकि बीच में रुकावटें हैं। बीच में क्या है? रुकावटें हैं, कंटिन्यूअस नहीं है। कंटिन्यूअस का मतलब क्या होता है सर? एक हुआ फिर दूसरा चालू, फिर दूसरे से तीसरा चालू, फिर तीसरे से चौथा चालू। यहां पर देखिए लाइंस मिल गई, मतलब कहने का यह मतलब है, देखिए मान लो ये वाला पार्ट क्या था, कौन सा पार्ट था ये? वॉयलेट। अब वॉयलेट के बाद क्या चालू हो गया? इंडिगो। जैसे इंडिगो हुआ तो देखिए एक ब्लैक लाइन आ गई बीच में, मतलब वॉयलेट और इंडिगो को सेपरेशन मिल गया। इधर पे आओ, ये जैसे मान लो ये येलो था, येलो के बाद कौन आ गया? ऑरेंज। तो ये देखिए एक और ब्लैक लाइन आई, इसने भी सेपरेशन कर दिया येलो और ऑरेंज का। तो जब सेपरेशन हो रहा है तो क्या कहेंगे? डिसकंटिन्यूअस। क्या कहेंगे? डिसकंटिन्यूअस। ठीक है, तो it is always discontinuous consisting of dark lines. लेकिन बैकग्राउंड कैसा है sir? Colourful with dark lines. इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, देखो, it is the spectrum of the radiation emitted by an excited substance. बात समझ रहे हैं? जब भी किसी एटम ने कोई एनर्जी को गेन किया था, फिर उसने उसको क्या करा? छोड़ दिया। जब उसने उस एनर्जी को छोड़ा तो भी एक Spectrum मिला, लेकिन उस Spectrum में वही लाइंस आएंगी, वही एनर्जी आएंगी जो एब्जॉर्ब करी थी। पूरी तो आएंगी नहीं, क्योंकि पूरी तो यहां आ गई थी। जब पूरी यहां आ गई तो ये वापस कैसे आएंगी? तो ये सब नहीं आएंगी, बस जिस जगह ब्लैक ब्लैक है वहीं पर कलरफुल लाइंस आएंगी, क्योंकि वो किसने रख ली थी? एटम ने। और अब एटम के छोड़ने की बात हुई, एटम के एमिट करने की बात हुई, तो आप खुद देख सकते हो सर, इस जगह पे वही लाइंस हैं जो यहां पर मिसिंग है। मतलब इन दोनों को जब मैं मिला दूंगा तो पूरा visible spectrum बन जाएगा व्हाइट लाइट का, लेकिन टुकड़ों में आई, क्योंकि एटम ने बीच में बहुत मक्कारी करी। एटम ने क्या करा, पहले रख ली, जब रख ली तो यहां नहीं मिली, और जब छोड़ी तो जो पहले मिली वो नहीं मिली। बात समझ पा रहे हैं क्या कहना चाह रहा हूं? तो एमिशन में क्या हुआ कि सर जो पहले कलर आ गए थे वो तो आएंगे नहीं, तो भैया पूरा बैकग्राउंड ब्लैक, बस कौन सी लाइंस दिख रही हैं जो उसने रखी थी। तो इसीलिए इसको Absorption Spectrum और इसको emission Spectrum. घबराना नहीं है कौन सा कंटिन्यूअस कौन सा लाइन, बस इतना याद रखो, एक कलर खत्म हुआ दूसरा चालू हो गया, पता नहीं चल रहा कब खत्म हो रहा है, दो कलर मर्ज हो रहे हैं, तो उसको कहते हैं कंटिन्यूअस Spectrum. लेकिन अगर एक कलर और दूसरे कलर को आप देख पा रहे हो ब्लैक लाइन से सेपरेटेड, तो उसको अपन क्या कहते हैं? Line Spectrum. और visible spectrum तो पता है, जिसमें सातों कलर आ जाए उसको visible spectrum. Absorption Spectrum, जब एटम कोई फ्रीक्वेंसी ऑफ लाइट को रख ले, एब्जॉर्ब कर ले, उसके बाद जो Spectrum मिले उसको Absorption Spectrum. और एटम जब वो जो एनर्जी रखी थी उसका कोई काम नहीं आया, अब उसको छोड़ेगा तो जो emission Spectrum बनेगा वो ये रहा, जिसमें से वही मिलेंगी जो उसने ली थी। पक्का एक बार इन दोनों का बनाएंगे चार्ट, बहुत इंपॉर्टेंट है, जल्दी बनाइए चार्ट, जल्दी। चलिए सर, तो नोट डाउन कर लिया क्या नहीं करा? पक्का समझ में आया? Spectrum, Visible spectrum, continuous, live, live नहीं लाइन, उसके बाद एमिशन और एब्जॉर्प्शन। बढ़िया तरीके से मैंने आपको एक एक चीज में बताया सर। सबको अच्छे से नोट डाउन करेंगे, बढ़िया तरीके से नोट डाउन करेंगे कि कोई दिक्कत नहीं आए, और सबकी ड्राइंग अच्छे से बनाएंगे सर। जैसे मैंने बनवाई थी वैसी सारी ड्राइंग्स आपको तैयार करके रखनी है। तो सारी चीजें क्लियर हुई होंगी मेरे हिसाब से, कोई प्रॉब्लम तो नहीं होंगी, पक्का कंफर्म मान लू ना बात, ठीक है ना। और अगर कोई दिक्कत है तो कहां आके बोलोगे, कान में नहीं सर, कमेंट सेक्शन में, ठीक है। हर चीज जो मैं बता सकता था बढ़िया से बढ़िया, एकदम डीप में जाके वो सब कुछ मैंने आपके सामने एक्सप्लेन किया हुआ है सर। बस रिवाइज करिए, बस रिवाइज करिए। अब अगला टॉपिक क्या होगा, कल का एक नंबर फाड़ू टॉपिक क्या होने वाला है वो कल ही पता चलेगा रात को 8 बजे, ठीक है। और अगर सारी चीजें बढ़िया चल रही हैं, सब कुछ समझ में आ रहा है, तो बने रहिए सर, फिर क्या दिक्कत की बात है मेरे साथ और Magnet Brains के साथ, जो आपको प्रोवाइड करता है क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री। और, और सारे लेक्चर्स तो आप यूट्यूब पे देख ही रहे हैं, लेकिन कभी-कभी हो जाता है सर यूट्यूब पे देखते देखते कुछ और वीडियोस हो जाते हैं, वहां चले जाते हैं, तो उसका भी अपने पास तोड़ है, उसका भी अपने पास उपाय है। आप जाके देखिए Magnet Brains की वेबसाइट पे, वहां पे प्लेलिस्ट के फॉर्म में सब कुछ वहां भी अवेलेबल है। बढ़िया तरीके से देखिए सर, काम हो जाएगा। जो यहां मिलता है वही वहां मिलेगा, वहां अच्छे वे में मिलेगा, कोई वीडियो नहीं मिलेगा इधर उधर सरकने वाला है, ठीक है। चलिए, बाकी आप जानते हैं कि ये रहे हमारे टॉपर, जिसपे आप सबने भरोसा किया है कि आपको भी इधर आना है। मैं पहले दिन से बोल रहा हूं, आना है मतलब आना है। Magnet Brains आपके पीछे लगा हुआ है, बस आप भी एक बार ठान लीजिए कि मुझे लेके आना है तो अपन आराम से ले आएंगे, कोई दिक्कत की बात <coughs> नहीं होगी। फिर Magnet Brains आपके लिए लेके आया है सर टॉप कोर्सेस, जिसमें CBSE इंग्लिश मीडियम चैनल पे पूरा अपलोडेड हो रहा है। आपके सामने मैं हूं, आपको class 11 की chemistry पढ़ा ही रहा हूं, बाकी सब्जेक्ट्स भी अवेलेबल हैं, तो वहां भी जाइए, वो भी देखिए, बढ़िया मजा आने वाला है, ठीक है। Other courses spoken English, CUT, NTSE, olympiad जैसे कोर्सेज भी अवेलेबल हैं सिर्फ और सिर्फ आपके लिए, ठीक है। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात, हिंदी मीडियम चैनल भी हमारा है, वो भी सब कुछ अवेलेबल करता है सर, पूरा सीबीएसई, पूरा यूपी बोर्ड, पूरा बिहार बोर्ड और पूरा एमपी बोर्ड। तो सर कितना कुछ हो रहा है, बस आप लगे रहिए, जो भी दिक्कत है बताते रहिए, और अगर सब सही है तो एक बार वो भी बोलते रहिए। और आज शायद अटेंडेंस नहीं हो पाई थी, तो अब आखिरी में लगा दो कि सर हमने देख लिया, हमने देख लिया, मजा आ गया, समझ में आ गया, और कोई दिक्कत है तो वो भी समझा दीजिए, फिर मैं उसको यहां समझा दूंगा, ठीक है। तो मिलते हैं कल कितने बजे, 8 बजे। एक फाड़ू लेक्चर खत्म हो रहा है तो कल दूसरा फाड़ू लेक्चर, बेहतरीन लेक्चर आपका इंतजार कर रहा है, ठीक है। तब तक के लिए बाय बाय, शुक्रिया, थैंक यू सो मच।